Hello everyone, welcome back to our channel Study Isle once again. तो आज हम लोग NCERT exercise 5.3 arithmetic progression करने वाले हैं। तो exercise 5.2 तक हमने Video अपलोड कर दिया है। जितने लोग स्टार्टिंग से फॉलो कर रहे हैं उनको पता होगा कि हमने arithmetic progression NCERT exercise 5.2 तक कंप्लीट कर रखा है। आज हम लोग exercise 5.3 स्टार्ट करने वाले हैं। जितने लोग चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो और अगर Video पसंद आए, Video तुम्हें यूजफुल लगे तो Video को लाइक और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। Question No. 1 क्या कह रहा है, तो ये जो एक्सरसाइज है 5.3 ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। मतलब मान लो कि दो फॉर्मूलेज हैं ap में, एक nth term का एक सम का, दोनों से क्वेश्चन रहने वाला है। ठीक है, तो exercise 5.3 सम पे डिपेंड, आ, सम वाले फॉर्मूले पे है, मतलब एस एन वाले फॉर्मूले पे, सम ऑफ nth term. ये क्या होता है, ये होता है हमारा एन बाई टू, बस मैं फॉर्मूला बता रहा हूँ, twice of A plus N minus one D. N यहाँ पे नंबर ऑफ टर्म्स को डिफाइन करता है, ए फर्स्ट टर्म को, डी कॉमन डिफरेंस को। इसी फॉर्मूले को हम n by two A plus L के फॉर्म में भी लिखते हैं। एल क्या हो गया हमारा, एल हो गया लास्ट टर्म, जिसको हम nth term भी बोलते हैं, लास्ट टर्म। तो अगर तुम्हें लास्ट टर्म गिवन है, फर्स्ट टर्म गिवन है, एन गिवन है, तो इस फॉर्मूले को अप्लाई कर लो। ठीक है, नहीं तो तुम्हें अगर ए पता है, एन पता है, डी पता है, तो इस फॉर्मूले को अप्लाई कर लो। डिपेंडिंग अपॉन कंडीशन क्या गिवन है उसके अकॉर्डिंग हम कभी-कभी ये भी लगाते हैं, कभी-कभी ये भी लगाते हैं। ठीक है, बाकी क्वेश्चन दोनों से सॉल्व हो जाएगा, बस इसी को सिंप्लीफाई करके इसमें कन्वर्ट किया गया और कुछ नहीं है। क्लियर है? चलो, तो ये तो हो गया फॉर्मूले की बात। हम फर्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, फर्स्ट का 1st पार्ट। तो फर्स्ट के 1st पार्ट में क्या गिवन है, 2 7 12 अप टू 10 टर्म्स। तो यहाँ पे ap स्टार्ट हुआ 2 7 12, ये कहाँ तक जा रहा है, अप टू 10 टर्म्स तक जा रहा है। तो अप टू 10 टर्म्स हमें यहाँ पे n बता रहा है कि n is equal to 10 है। सीरीज 2 से स्टार्ट हुआ है तो a is equal to 2 है, और कॉमन डिफरेंस चाहिए तो common difference 7 minus 2, A two minus A one कर लो, ए थ्री माइनस ए टू कर लो, तो 7 माइनस 2 कितना हो जाएगा, अगर d की बात करें, अगर हम d की बात करें वो हो जाएगा 7 minus 2 is equal to 5। उसने क्या पूछा है, सम निकालना है, कितने टर्म का, 10 टर्म का। तो एस एन जो होता है वो होता है n by two twice of A plus N minus one D. Sum of 10 terms बोला है तो हम एन को 10 रख देते हैं, तो, तो एस टेन का मतलब ये हो गया सम ऑफ 10 टर्म्स, ये हो जाएगा ten upon two twice of A, तो ए कितना है 2 प्लस एन, एन कितना है 10 माइनस 1। ठीक है, एक दो क्वेश्चन मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करके बता रहा हूँ, बाकी फिर हम लोग डायरेक्टली फॉर्मूला लिखेंगे, क्वेश्चन, आ, सॉरी वैल्यू पुट करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे। डी, डी की वैल्यू 5 है।
तो ये तुम्हारा फाइव हो गया, कैंसिल आउट हो गया, तो ये फाइव आ गया अंदर, टू इंटू टू फोर हो गया, ये ten minus one nine, nine multiplied by five forty five हो गया, ठीक है। तो ये तुम्हारा आ गया five multiplied by forty nine is equal to, simplify करोगे ये हो जाएगा टू फोर्टी फाइव, ठीक है। ये तुम्हारा आ गया टू फोर्टी फाइव। तो फर्स्ट का फर्स्ट तुम्हारा ये हो गया। तो सम का फॉर्मूला अप्लाई किया है, सारे क्वेश्चन में वही काम करना है, सारे पार्ट्स में वही काम करना है, ठीक है। तो मैं सारे पार्ट्स को सॉल्व कर दे रहा हूँ, जिसको जिस पार्ट्स में डाउट हो देख लेना। सेकंड में minus thirty seven, minus thirty three, minus twenty nine, कहाँ तक, ट्वेल्व टर्म्स तक। तो ये ट्वेल्व टर्म्स क्या डिफाइन बता रहा है हमें कि एन की वैल्यू ट्वेल्व है। फर्स्ट टर्म क्या है, माइनस थर्टी सेवन, तो a is equal to minus thirty seven. Negative वाले में कॉमन डिफरेंस में लोग में बहुत गलती करते हैं। डी क्या हो जाएगा, हमेशा सेकेंड टर्म में आगे वाले टर्म्स को पीछे वाले को माइनस से करो। तो अब यहाँ पे जो माइनस करोगे ना, तो minus of minus thirty seven, ठीक है। अब यहाँ पे हम माइनस थर्टी सेवन लिख के छोड़ देते हैं, नहीं, A two minus A one होता है, ये माइनस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग है, ये तो टर्म है। तो ये जगह minus thirty three plus thirty seven is equal to four, तो कॉमन डिफरेंस फोर है यहाँ पे। हमसे पूछा गया है सम कितने टर्म्स का, ट्वेल्व टर्म्स का, तो मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ एस ट्वेल्व पूछा गया, तो ये कितना हो जाएगा ट्वेल्व अपॉन टू, मतलब जो फॉर्मूला है मैं एस एन का फॉर्मूला यहाँ पर लिख देता हूँ, S N is equal to N upon two twice of A plus N minus one D. अब उसने सम ऑफ ट्वेल्व टर्म्स पूछा है, तो एन की जगह ट्वेल्व आ गया, तो हमने ट्वेल्व रख दिया, एन की जगह twelve, twice of A, A कितना है थर्टी सेवन, तो twice of minus thirty seven plus N minus one D, तो एन हमारे पास कितना है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व माइनस वन, डी की वैल्यू फोर, तो twelve upon two six, two into minus thirty seven, ठीक है। तो ये तुम्हारा हो जाएगा minus seventy four plus twelve minus one thirteen into four fifty two. इसको सिंप्लीफाई करना है, तो इसको सिंप्लीफाई करके सब सॉल्व करोगे तुम्हारा आ जाएगा minus one eight, twelve minus one eleven, sorry ये फोर्टी फोर आएगा, ठीक है। तो यहाँ बचेगा thirty multiplied by six minus one eighty, ये तुम्हारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। Twelve minus one eleven, eleven into four forty four होता है, मैंने मिस्टेक से गलत लिखा था उसको, क्लियर है। ये सेकंड पार्ट हो गया तुम्हारा। चलते हैं थर्ड पे, सब में यही करना, चारों पार्ट में यही करना है, ठीक है।
फर्स्ट इंटीजर था, सेकंड नेगेटिव इंटीजर था, थर्ड पार्ट तुम्हारा डेसिमल में, फोर्थ पार्ट फ्रैक्शन में, बस ये डिफरेंस है। तो थर्ड पार्ट में तुम्हारा क्या है, 0.6, 1.7, 2.8 अप टू 100 टर्म्स, ये चल रहा है, ठीक है। अब ये तो चल रहा है, हमें निकालना है एस एन। तो पहले तो हम ए निकाल लेंगे। ए कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा यहाँ पे 100, ठीक है। उसके बाद ए के बाद हमें चाहिए, सॉरी यहाँ पे एन हो गया 100, ए क्यों बोल रहा हूँ मैं 100, sorry. Number of terms n is equal to 100, a first term तुम्हारा 0.6 है, कॉमन डिफरेंस क्या हो जाएगा 1.7 माइनस 0.6, ठीक है। तो ये माइनस के आ गया 1.1। हमसे पूछा गया है सम ऑफ 100 टर्म्स, मतलब यहाँ पे एस एन वाले फॉर्मूले में एन की जगह 100 आ जाएगा, तो हमें निकालना है एस हंड्रेड, तो हो जाएगा 100 अपॉन 2 ट्वाइस ऑफ ए, तो ट्वाइस ऑफ ए कितना है 0.6 प्लस एन माइनस वन, मतलब 100 माइनस वन डी 1.1, तो 100 अपॉन 2 ये 50 हो गया, 2 इंटू 0.6 1.2 हो गया, ये 99 इंटू 1.1, क्लियर। तो सिंप्लीफाई करेंगे, तो सिंप्लीफाई करके तुम्हारा ये आ जाएगा 50, 99 इंटू 1.1 प्लस 1.2, जब इसको सिंप्लीफाई करोगे ये तुम्हारा आ जाएगा 110, ये कर लेना 110.1, और जब 50 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा, ये ज़ीरो हटा के डेसिमल हटा दो तो ये आ जाएगा 5505, ठीक है। तो कैलकुलेशन पे ध्यान देना, कैलकुलेशन में गलती मत करना, सिंपल सिंपल क्वेश्चन 1 मार्क्स में ऐसा ही आएगा, उस पर कैलकुलेशन पे सिंपल समझ के फास्ट करके कैलकुलेशन मिस्टेक करके मार्क्स, मार्क्स को लूज मत करना। चलते हैं फोर्थ पार्ट पे। फोर्थ में 1/15, 1/12, 1/10 अप टू 11 टर्म्स तक ये सीरीज गया है। तो हमसे सम पूछा गया है, इन सबको ऐड करेंगे अप टू 11 टर्म्स तक, तो क्या होगा। तो यहाँ पर अगेन एन की वैल्यू 11 है, ए की वैल्यू 1/15 है और डी की वैल्यू तुम्हारे पास हो जाएगी 1/12 माइनस 1/15, ठीक है। तो यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई किया सब्ट्रैक्ट करके, तो ये तुम्हारा आ जाएगा एलसीएम 12 और 15 का 60, तो ये फाइव माइनस फोर तो वन अपॉन सिक्सटी डी की वैल्यू। हमसे क्या पूछा गया, सम ऑफ इलेवन टर्म्स, मतलब यहाँ पे एस एन वाले फॉर्मूले में एन की जगह इलेवन आ जाएगा। तो हमसे पूछा गया है एस इलेवन, तो ये हो जाएगा eleven upon two twice of a मतलब two into a one upon fifteen n minus one d, देखो एन माइनस वन डी, तो एन की वैल्यू यहाँ पे नंबर ऑफ टर्म्स इलेवन है, तो eleven minus one d, d है वन अपॉन सिक्सटी। सिंप्लीफाई करते हैं, ये इलेवन अपॉन टू को छोड़ दिया सही, ये टू अपॉन फिफ्टीन, ये हो जाएगा तुम्हारा ten multiplied by one upon sixty, तो ये वन अपॉन सिक्स हो जाएगा। तो इलेवन अपॉन टू अंदर यहाँ पे एलसीएम ले लिया तो थर्टी हो गया, तो ये हो जाएगा तो फोर प्लस फाइव, ठीक है। तो ये आ गया eleven upon two into nine upon thirty, ठीक है। जो कटना उठना है, जो भी काटना उठना काट लो, सिंप्लीफाई कर लो, सॉल्व कर लो, तो ये तुम्हारा आ जाएगा नाइन्टी नाइन, थ्री से ये थ्री टाइम्स, थ्री से ये टेन टाइम्स, तो ये thirty three upon twenty answer आ गया। चारों पार्ट में सेम एस एन का फॉर्मूला लगा है, बस वैल्यू अलग अलग है। समझ में आ गया होगा। चलते हैं सेकंड पार्ट पे। सेकंड पार्ट भी एग्जैक्टली सेम है। अब सेकंड में देखो, फर्स्ट और सेकंड में डिफरेंस क्या है। फर्स्ट पार्ट में सारे, जो फर्स्ट क्वेश्चन था उसमें सारे पार्ट में तुम्हें एन गिवन था। जब तो हम एस एन का अप्लाई कर रहे थे n upon two twice of a plus n minus one d, तो एन पता था हमें, यहाँ पे नंबर ऑफ टर्म्स नहीं पता है, वो तुम्हें निकालना पड़ेगा। यहाँ पे तुम्हें लास्ट टर्म गिवन है। ऊपर वाले फर्स्ट पार्ट में जो फर्स्ट क्वेश्चन कर रहे थे, देखो किसी में लास्ट टर्म, किसी में लास्ट टर्म गिवन नहीं था, देख लो किसी में भी लास्ट टर्म्स गिवन नहीं है, कहाँ तक जाना है वो गिवन है, एन गिवन है। तो यहाँ पे तुम्हें लास्ट टर्म तो एन निकालना पड़ेगा, तो एक काम तो वहाँ बढ़ गया एन निकालने का, बस ये चेंज है क्वेश्चन में। जैसे अब मान लो फर्स्ट पार्ट की बात करते हैं, तो seven plus ten one upon two मतलब twenty one upon two plus fourteen up to eighty four तक इसका सम निकालना है। तो अब कितने यहाँ पे टर्म्स है वो नहीं पता हमें, ठीक है। तो यहाँ पे लास्ट टर्म पता है, तो लास्ट टर्म को अगर यूज़ करोगे फॉर्मूला, तो तुमको सर आपने ये बताया था n by two a plus l, l यहाँ पे क्या हो जाएगा एट्टी फोर, लेकिन प्रॉब्लम ये है तुम्हें अभी भी यहाँ पे एन रखना पड़ेगा, तो तुम्हें एन तो निकालना ही पड़ेगा। तो एट्टी फोर तुम्हारे लिए क्या काम करेगा, एट्टी फोर काम करेगा तुम्हारे लिए एनथ टर्म का, मतलब लास्ट टर्म का। तो पहले एनथ का फॉर्मूला लगेगा यहाँ पे और यहाँ पे एन निकलेगा, एन निकालने के बाद तुम सम के फॉर्मूले में पुट कर दोगे उसको, ठीक है। तो मान लिया एट्टी फोर एनथ टर्म है, तो तुम्हारे पास यहाँ पे ए एन जो है वो एट्टी फोर है, अब ap के अकॉर्डिंग फर्स्ट टर्म तुम्हारे पास सेवन है और common difference twenty one upon two minus seven, ठीक है। तो जब कॉमन डिफरेंस निकालोगे तो ये तुम्हारे पास आ जाएगा सेवन अपॉन टू, ठीक है, थ्री पॉइंट फाइव का कॉमन डिफरेंस है। अब ए एन क्या होता है, ए एन होता है हमारे पास, अगर ए एन की फॉर्मूले की बात करें, a plus n minus one d, तो ए एन यहाँ पे एट्टी फोर है, ए हो गया सेवन, एन तो निकालना है, डी हो गया सेवन बाई टू, ठीक है। सिंप्लीफाई किया यहाँ पे इसको, तो यहाँ पे तुम्हारे पास एट्टी, ये सेवन यहाँ पे माइनस होगा, तो eighty four minus seven seventy seven is equal to n minus one seven by two. तो यहाँ से एन माइनस वन कितना आ गया, seventy seven into two upon seven, मतलब इस सेवन बाई टू को यहाँ पे हमने डिवाइड कर दिया इससे, तो ये आ गया, तो ये आ गया तुम्हारा n minus one is equal to twenty two. तो एन की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेंटी थ्री। एन तुम्हारे पास ट्वेंटी थ्री आ गया। अब तुम एस एन जो है, एस एन क्या होता है, n by two, first term पता है, लास्ट टर्म पता है, ये अप्लाई कर सकते हैं, तो इसी को अप्लाई करो अब, ठीक है। Twice of a plus n minus one d का फॉर्मूला अप्लाई मत करो, फर्स्ट और लास्ट टर्म पता है तो ये सिंप्लीफाई होकर ईजी हो जाएगा। तो एन बाई टू मतलब twenty three upon two, first term seven, last term eighty four, twenty three upon two into seven plus eighty four, simplify किया तो ये तुम्हारा नाइन्टी बना गया, ठीक है। इसको सॉल्व करना, ये two zero nine three upon two ये तुम्हारा आंसर हो जाएगा। तो ये तुम्हारा 1st पार्ट था, समझ में आ गया। सेकंड थर्ड सब में यही करना है, ठीक है। तो मैं सॉल्व अब थोड़ा सा स्पीड में सॉल्व कर दे रहा हूँ, ठीक है। अगर अभी भी किसी को समझ में आया तो वीडियो को दोबारा देखना, कुछ नहीं करना है, बस सिंपल सा करना है। सेकंड पार्ट में तुम्हारे पास जो ap है वो है thirty four plus thirty two plus thirty up to ten तक गया है। तो यहाँ पे तुम्हारे पास अगर ऐसे देखो तो ए तुम्हारे पास थर्टी फोर है, डी कितना हो जाएगा thirty two minus thirty four, second term minus first term, या third term minus second term, fourth term minus third term, आगे वाले को पीछे वाले से माइनस कर दो तो ये माइनस टू हो गया, तो साइन के साथ लेना है। और जो लास्ट टर्म है इस टेन, उसको हमने एनथ टर्म मान दिया, तो ए एन जो है तुम्हारे पास टेन आ गया। अब पहले हमें निकालना पड़ेगा एन, इस फॉर्मूले में अप्लाई करने के लिए हमें एन चाहिए, तो एनथ का एनथ टर्म का फॉर्मूला अपना हमने अप्लाई किया। तो ए एन क्या होता है, A plus N minus one D. A N कितना है यहाँ पे टेन, ए कितना है thirty four plus N minus one D, D कितना है माइनस टू। याद रखना नंबर ऑफ टर्म्स कभी भी नेगेटिव डेसिमल फ्रैक्शन इसमें नहीं आएगा, ठीक है। तो अगर आ रहा है तो वैल्यू गलत गिवन है या तुम कैलकुलेशन कुछ गलत कर रहे हो। अब यहाँ पे टेन माइनस थर्टी फोर ये हो जाएगा minus twenty four is equal to N minus one multiplied by minus two. तो ये माइनस माइनस कैंसिल आउट और टू से ये ट्वेल्व टाइम्स, तो n is equal to twelve plus one is equal to thirteen. तो नंबर ऑफ टर्म्स थर्टीन हो गया। अब इस वाले फॉर्मूले में अप्लाई कर देंगे एस एन के, तो S N is equal to N by two A plus L. तो एन कितना हो जाएगा थर्टीन अपॉन टू, फर्स्ट टर्म कितना था थर्टी फोर, लास्ट टर्म टेन, तो thirteen by two into forty four, तो ये twenty two, thirteen multiplied by twenty two, तो ये तुम्हारा आ जाएगा टू एट सिक्स आंसर, ठीक है। मूव करते हैं अपने थर्ड पार्ट पे। थर्ड पार्ट में भी एग्जैक्टली सेम काम करना है, पहले एन निकालो, पुट करो, सॉल्व करो। तो ap जो हमारे पास थर्ड पार्ट में है वो देखो, देखो ये सारे वीडियो को पूरा कंप्लीटली देखने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें जिसमें डाउट है, जो तुम्हारा तुमसे सॉल्व नहीं हुआ है वो पार्ट देखो। टाइम वेस्ट मत करना यहाँ पे बैठ के कि पूरा वीडियो देख रहे हैं, कोई पढ़ा रहा है बस देखते जा रहे हैं, उससे मैथ्स में कोई कुछ काम नहीं होगा। मैथ्स में तुम्हें खुद से करना पड़ेगा। जो पार्ट तुमने अटैम्प्ट किया नहीं हुआ, ठीक है, फिर देखो, क्योंकि यहाँ पे मैं तुम्हें लेक्चर मैं पढ़ा नहीं रहा हूँ, यहाँ पे मैं NCERT के सोल्यूशन दे रहा हूँ, ठीक है। तो जो तुमसे सॉल्व नहीं हुआ है उस पार्ट को देख लो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओगे तो मैंने मेंशन कर रखा है कि कौन सा क्वेश्चन कौन से टाइम पे है, तो चाहो डायरेक्ट वहाँ पे क्लिक करके देख लो उसी पार्ट को सीधा या उसी क्वेश्चन को। अब यहाँ पे तुम्हारे पास ए की बात करें वो माइनस फाइव है, कॉमन डिफरेंस की बात करें तो A two minus A one, तो minus eight minus of minus five, तो minus eight plus five is equal to minus three, तो कॉमन डिफरेंस माइनस थ्री का है। और एनथ टर्म जो माइनस टू थर्टी है, ये तुम्हारा एनथ टर्म है।
तो a plus n minus one d जो होता है वो ए एन के इक्वल होता है। तो a यहाँ पे है minus five plus n minus one d है माइनस थ्री, ए एन है माइनस टू थर्टी। तो ये जो माइनस फाइव है यहाँ पे टू थर्टी, थर्टी में आके ऐड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा n minus one minus three is equal to minus two twenty five. ये नेगेटिव कैंसिल आउट, ठीक है, थ्री से इसको कट किया सेवेंटी फाइव, तो n कितना हो जाएगा seventy five plus one is equal to seventy six. N की वैल्यू आ गई सेवेंटी सिक्स। अब एस एन में पुट कर दो, तो एस एन होता है हमारे पास n by two a plus l. A plus l इसलिए यूज़ किया क्योंकि लास्ट टर्म गिवन है। एन की वैल्यू तुमने निकाल दी सेवेंटी सिक्स अपॉन टू, ए तुम्हारा माइनस फाइव था और एल था माइनस टू थर्टी, तो ये seventy six upon two into minus two thirty five, तो ये आ जाएगा thirty eight multiplied by minus two thirty five, ये आ जाएगा माइनस एट नाइन थ्री जीरो। ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो इस पार्ट में हम लोग Question No. 1 और 2 को ही कर रहे हैं, नेक्स्ट पार्ट में फिर आगे कंटिन्यू करेंगे। अगेन वही बात मैं बोलता हूँ, बार बार बोलता हूँ कि अगर एक ही पार्ट में पूरा एक्सरसाइज करूँगा तो बहुत वीडियो का लेंथ बहुत लंबा बन जाएगा, आप लोग देखने में बोर हो जाओगे। ठीक है, तो मैं पार्ट बाय पार्ट तीन, एक एक्सरसाइज को तीन चार पार्ट में डाल रहा हूँ। एक पार्ट में मतलब सिंपल सी बात है, वीडियो का लेंथ 15 से 25 मिनट्स रखना होता है, उससे ऊपर रखने का कोई यूज़ नहीं होता है, आप लोग देखने में बोर हो जाओगे। क्लियर है? तो नेक्स्ट पार्ट में हम लोग कंटिन्यू करेंगे थर्ड क्वेश्चन से। तो अगर वीडियो यूज़फुल लगा हो, तुम्हारा डाउट क्लियर हुआ हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। कुछ भी सजेशन हो, तुम्हें जो चीज़ चाहिए अगर नहीं मिल पा रही तो सजेस्ट भी कर सकते हो कमेंट सेक्शन में, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, सजेशन देने में कोई दिक्कत नहीं है, आराम से दो, कहीं भी दे सकते हो, किसी को सजेशन दे सकते हो, पॉजिटिव कमेंट करने अच्छी बात है। क्लियर है? तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर अभी तक किया नहीं है, और बेल आइकन दबाना मत भूलना। जल्दी से मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।